नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सबको आपके अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Dream11 के अंदर जो Small League होते हैं उसके ट्रिक्स के बारे में कि किस तरह से आप Small League की एक बेस्ट टीम क्रिएट करोगे जिससे आप Small League में अच्छे खासे प्रॉफिट कर सकते हो। ठीक है, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है इसलिए कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। इसके साथ चैनल पे पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि यहाँ पे गाइज आपको हर रोज़ इसी तरह के कंटेंट मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइज यहाँ पे हम Dream11 को ओपन करते हैं। यहाँ पे देखिए ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। जब आप ओपन करेंगे सारे के सारे मैचेस आपको शो हो जाएंगे। नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे गाइज एक मैचेस है जिसमें हम आपको Small League की टीम क्रिएट करके बताएंगे किस तरह से आपको Small League की टीम क्रिएट करना है। देखिए यहाँ इसका मेगा प्राइस जो है तेरह करोड़ का है, इस पर हम क्लिक करेंगे। सबसे पहले मैं grand league के बारे में कुछ बातें आपको बता दूं। grand league भी अच्छी लीग होता है, उसमें भी आपको प्ले करना चाहिए, पर आपको पूरी नॉलेज होना चाहिए। ठीक है, जब तक आपको पूरी नॉलेज नहीं होगा grand league में आप अच्छी रैंक नहीं ला सकते हो और आपका टीम अच्छा क्रिएट नहीं होगा और आप वहाँ पे हमेशा लॉस करोगे। ठीक है, आपका टाइम पास होगा। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप Small League को प्ले करें, यहाँ से आप डेली अर्निंग करें। ठीक है, जितने ही इन्वेस्टमेंट करेंगे उतने ही आपको यहाँ पे अर्निंग होगी। ठीक है, तो गाइज देखिए Small League की कॉन्टेस्ट के बारे में थोड़ा आपको एक्सप्लेन कर दूं। Small League की कॉन्टेस्ट होता है जिसमें तीन मेंबर्स खेलते हैं और उन तीन मेंबर्स में से दो मेंबर्स को पीछे करके आपको नंबर वन रैंक पे लाना होता है। ठीक है, Small League की टीम क्रिएट करने के लिए आपको हाई सिलेक्शन वाले प्लेयर को सिलेक्ट करना होता है, जो अच्छे प्लेयर होंगे, जिनके सिलेक्शन हाई होंगे और कंसिस्टेंस प्लेयर होंगे, लगातार परफॉर्मेंस कर रहे हैं, वैसे प्लेयर को आपको सिलेक्ट करना होता है। ठीक है, इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जिसको आपको हमेशा जानना होगा, जो कि यहाँ पे आपको Pitch Report हो गया, इसके बाद में आपको यहाँ पे Batting Order हो गया, इसके बाद में आपको एवरेज स्कोर। ठीक है, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे पता करना होगा। ये चीज़ें आपको फैन कोड पे मिल जाएगा, एक ही जगह से ये सब कुछ आप फाइंड कर सकते हो। और यहाँ पे Dream11 भी आपको सजेस्ट कर रहा है। देखिए यहाँ पे पिच जो है बैटिंग फ्रेंडली है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राउंड पेसर को सपोर्ट करती है, एवरेज एक सौ पचपन का है, कहाँ पे मैच खेला जाएगा सब कुछ आपको यहाँ पे Dream11 पे ही मिल जाएगा। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग आपको टीम क्रिएट करना है। Small League में कैसे टीम क्रिएट की जाती है, क्या ट्रिक्स को अप्लाई करके फर्स्ट रैंक पर लाया जाता है, ये मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को कंटिन्यू ध्यान से ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे गाइस देखिए विकेट कीपर सेक्शन के हम बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे तीन प्लेयर जो हैं खेलने वाले हैं। ठीक है, ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि तीन प्लेयर यहाँ पे खेलने वाले हैं, मुझे ये पता है, मैंने सारे कुछ फाइंड कर लिया है फैन कोड से, आप वहाँ से इसको फाइंड कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे सेम बिलिंग्स है, जे पर्सन है और सेम हॉर्पर है। ठीक है, यहाँ पे सेम बिलिंग्स One down two down batting करेगा, पर यहाँ पे विकेट कीपरी नहीं करने वाला है, ठीक है। यहाँ पे जे पोर्सन विकेट कीपरी करेगा और सेम हार्पर विकेट कीपरी करेगा। तो यहाँ से सेम हार्पर और जे पोर्सन में से हमें लेना है किसी एक को, ठीक है, चाहे इसका सिलेक्शन कितना हो कम होगा, क्योंकि यहाँ पे विकेट कीपरी और बैटिंग दोनों जगह से बेनिफिट देने वाला है। तो ऐसे ही प्लेयर को हम अपने टीम में रखेंगे। सेम हार्पर को रखेंगे, क्यों रखेंगे? क्योंकि ये ओपनिंग और विकेट कीपरी दोनों करेगा, ठीक है, इसलिए सेम हार्पर को यहाँ पे हम रख लेंगे। इसके बाद में यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में आएंगे। देखिए बैटिंग सेक्शन में एरॉन फिंच है, इसको रखेंगे, कोलिन मुनरो है, इसको रखेंगे, और यहाँ से एक और प्लेयर आपको मिल जाएगा जे वेल्स, इसको आप रखेंगे, ठीक है। अब इन सारे प्लेयर को क्यों रखेंगे ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ से आपको हाई सिलेक्शन वाले प्लेयर को सेलेक्ट कर लेना है, जो अच्छे परफॉर्मेंस करके आ रहा है पिछले मैच में, उसको सेलेक्ट कर लेना है जो अच्छे प्लेयर है, ठीक है। एरन फिंच को आपको लेना है, क्यों? क्योंकि ये अच्छा परफॉर्मेंस करता है और ये अच्छा प्लेयर है। इसके बाद में कोलिन मुनरो को भी आप रखेंगे, हाई सिलेक्शन है इसका और बेस्ट प्लेयर है, ठीक है। यहाँ से एक प्लेयर को थोड़ी सी रिस्क लेंगे जो यहाँ पे जे वेल्स है, ठीक है। जे वेल्स को हम अपने टीम में रखेंगे, सिलेक्शन बीस परसेंट है और पिछले मैच में ये परफॉर्मेंस अच्छे नहीं किया, लेकिन बड़े प्लेयर है, ठीक है, ये कभी भी परफॉर्मेंस कर सकता है, इसलिए हम इसको यहाँ पे अपने टीम में रख लेंगे, ठीक है। तो बैटिंग सेक्शन से आपको मिनिमम तीन ही बल्लेबाज को रखना है Small League की टीम में। grand league में आप कितना हो बल्लेबाज को रख सकते हो, ठीक है। Small League में आपको मिनिमम तीन बल्लेबाज को रखना है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में आना है। यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में आंद्रे रसेल है, इसको अपने टीम में रखना है। क्यों रखना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए ग्राउंड जो है यहाँ पे पेसर को सपोर्ट करती है और आंद्रे रसेल जो है चार नंबर पे बल्लेबाजी करेगा, तो यहाँ पे दोनों जगह से आपको बेनिफिट देने वाला है, बॉलिंग बैटिंग दोनों जगह से, ठीक है। बॉलिंग चार ओवर पूरे करेगा और चार नंबर पे बल्लेबाजी करेगा, ठीक है। तो ऐसे प्लेयर को अपने टीम में Small League में ज़रूर से ज़रूर रखना है। इसको आप ड्रॉप करोगे मतलब यहाँ पे खतरे वाली बात है, ठीक है। यहाँ पे आप बाजली को भी रख सकते हो, ये भी बॉलिंग बैटिंग दोनों जगह से पॉइंट देने वाला है। पेसर गेंदबाज है तो यहाँ पे पेसर को ज़्यादा हेल्प है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे बाजली को भी हम अपनी टीम में रख लेंगे, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे हम बॉलिंग सेक्शन की बात करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में आप मिनिमम तीन ऑलराउंडर को रख सकते हो या फिर दो के साथ भी जा सकते हो। तो अभी हम दो ही के साथ जाने वाले हैं। यहाँ पे एन माधसन है, इसको भी आप अपने टीम में रख सकते हो, लेकिन ये स्पिनर है इसलिए हम इसको यहाँ पे ड्रॉप कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे पेसर को ज़्यादा एडवांटेज है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे केन रिचर्डसन है, इसको भी रखेंगे, एम एस्टिकेट है, इसको भी रखेंगे। ये दोनों फास्ट बॉलर है और क्वालिटी फास्ट बॉलर है, सिलेक्शन हाई है। इन प्लेयर को सारे के सारे बंदे अपने टीम में लेके आएंगे, ठीक है, इसलिए हम भी अपने टीम में इसको रखेंगे क्योंकि इसको ड्रॉप करना रिस्क है, इसलिए हम अपने टीम में इसको रखेंगे। इसके बाद में यहाँ पे देखिए एक स्पिनर है अखिल हुसैन, क्वालिटी स्पिनर है, इसको हम अपने टीम में रखेंगे। रखने का रीज़न क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे ये जो प्लेयर है यहाँ पे लेफ्ट आर्म स्पिनर है और सामने वाला टीम में काफ़ी राइट हैंडर बल्लेबाज है जिसके सामने ये पूरी बॉलिंग डालेगा और उसको आउट करेगा। एक चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ जो आपको कोई भी नहीं बताएगा और ये ट्रिक्स को आप हमेशा अप्लाई करना, आप Dream11 पे अच्छे रैंक हर बार grand league या Small League दोनों में ला सकते हो, ठीक है। तो गाइस जो बात है मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ये आपको कोई भी यूट्यूबर नहीं बताएगा और कोई भी एक्सपर्ट भी नहीं बताएगा। देखिए यहाँ पे आप इस बात को ध्यान से सुनिएगा और इसको हमेशा यूज करेंगे, आप Dream11 पे हमेशा अच्छी रैंक लाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज होते हैं उनको आउट करता है ऑफ स्पिनर गेंदबाज, ठीक है। और जो राइट हैंडर बल्लेबाज होता है उसको आउट करता है लेफ्ट आर्म स्पिनर, ठीक है। तो सामने वाला टीम में अगर ज़्यादा राइट हैंडर बल्लेबाज है, आपको अब अपोजिट टीम से लेफ्ट आर्म स्पिनर को रख लेना है, क्योंकि उसके सामने बॉलिंग डालेगा और उसको आउट करेगा, ठीक है। इसी तरह से अगर सामने वाला टीम में ज़्यादा लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है तो आपको अपोजिट से ऑफ स्पिनर गेंदबाज को रख लेना है। वहीं मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। देखिए अखिल हुसैन जो है लेफ्ट आर्म स्पिनर है और सामने वाला टीम में काफ़ी राइट हैंडर बल्लेबाज है, तो उसके सामने ये पूरी बॉलिंग डालेगा और उसको आउट करेगा, ठीक है। इसलिए हम इसको यहाँ पे अपने टीम में रखने वाले हैं। यहाँ पे एक्स बर्लेट को हम रखेंगे, पिछले मैच में अच्छे परफॉर्मेंस नहीं किया है पर क्वालिटी फास्ट बॉलर है, अच्छा प्लेयर है और इसको लोगों ने ड्रॉप किया है। दस परसेंट सिलेक्शन है, इसको हम अपने टीम में रख लेंगे। यहाँ पे हम इस पर रिस्क ले लेंगे क्योंकि ये जो प्लेयर है अच्छे प्लेयर है, भले ही पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है जिसके कारण लोगों ने इसको ड्रॉप किया है, ठीक है। पर हम अपने टीम में रखेंगे, अगर ये प्लेयर चलेगा हम एक नंबर पे रहेंगे, ठीक है, Small League में। इसके अलावा देखिए हमारा यहाँ पे टेंथ प्लेयर जो है सिलेक्ट हो चुका है। अब एक प्लेयर को हम अपने टीम में किसको सेलेक्ट करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे मुजीबुर रहमान को हम अपने टीम में रखेंगे। क्यों? क्योंकि सिलेक्शन काफ़ी कम है और ये जो प्लेयर है यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफ स्पिनर है और सामने वाला टीम में दो ऐसे बल्लेबाज है जो लेफ्ट हैंडर है जिसको ये आउट कर सकता है, उसके सामने पूरी बॉलिंग डालेगा, इसको विकेट मिलना लगभग तय है, यानी कि इस मैच में 90 परसेंट चांस है कि ये मुजीबुर रहमान चलेगा, क्योंकि कोलिन मुनरो है लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है और एक प्लेयर है जो लेफ्टी बल्लेबाज है, उसके सामने ये बॉलिंग डालेगा और उसको आउट करेगा, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे पूरे फाइनल टीम यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, आप टीम देख सकते हो। इस तरह से आपको Small League की टीम क्रिएट करना है, प्लेयर पे रिस्क भी लेना है लेकिन उसी हिसाब से रिस्क लेना है जो मैं अभी आपको बताया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करना है, कैसे सेलेक्ट करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सारे प्लेयर को चुन करके यहाँ पे एक बेस्ट टीम क्रिएट कर लिया जाता है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे आने के बाद यहाँ पे टीम ख़राब हो जाती है। तो ये ट्रिक्स मैं Small League की दे रहा हूँ, इसको आप Small League में ही यूज कीजिएगा, grand league में आपको ये काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे सेलेक्ट करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे बाजली को हम कैप्टन बनाएंगे, क्यों? क्योंकि पेसर का यहाँ पे हेल्प है और ये जो है बॉलिंग बैटिंग दोनों जगह से बेनिफिट देने वाला है, इसलिए हम बाजली को यहाँ पे कैप्टन बनाएंगे, रसेल को यहाँ पे वाइस कैप्टन बनाएंगे, क्योंकि ये भी बॉलिंग बैटिंग दोनों जगह से पॉइंट देने वाला है और पेसर गेंदबाज है, तो पेसर को यहाँ पे पूरी तरह से हेल्प है। तो गाइज यहाँ पे कुछ इस तरह से टीम हो जाएगा। तो ये ट्रिक्स को आप Small League में हमेशा यूज करना, ऐसे ही आपको Small League की टीम क्रिएट करना है। और देखिए grand league में आप तभी खेलेंगे जब आपको पूरी तरह से नॉलेज होगी, नहीं तो आप Small League में खेलो, 500 को इन्वेस्टमेंट करो और वहाँ से 700-800 आपको इजीली मिल जाएंगे, ठीक है। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना। मन में कोई डाउट हो आप मुझे कमेंट करके कमेंट में पूछ सकते हो।